पिछली वीडियो में हमने देखा था व्हाट इज़ a sentence, एक sentence क्या होता है और उसके कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। लेकिन उस sentence के पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं, Subject या Predicate होता क्या है, एक sentence को जब हम देखें तो कैसे पहचानें कि एक Subject क्या है और उसमें कौन सा पार्ट को Predicate बोला जाएगा। क्या एक Subject हमेशा वन वर्ड का होगा या फिर हमेशा predicate more than one word का होगा या फिर मल्टीपल वर्ड्स का ही होगा। सब कुछ जानेंगे विद एग्जाम्पल्स। वीडियो पूरा देखिए, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। एग्जाम्पल देती हूँ, मोनिका इज़ वॉचिंग मूवी। ये जो वर्ड्स हैं इनको इस तरीके से अरेंज किया गया है कि मुझे और आपको जब हम इसको देखें, सुने या पढ़ें तो मतलब समझ आ रहा है कि यहाँ बताने की कोशिश क्या कर रहा है राइटर, कि मोनिका मूवी देख रही है। जब कुछ शब्दों को, कुछ वर्ड्स को इस तरीके से अरेंज किया जाए कि उसका मतलब, आइडिया हमको समझ आए, तो इसका मतलब ये एक sentence है। जैसे कि लक्ष्य हैज़ गॉन आउट, लक्ष्य बाहर गया हुआ है। अगेन इसका हमको मतलब समझ आ रहा है कि लक्ष्य बाहर गया है, तो ये भी एक sentence है। तो sentence क्या होता है वो हमको समझ आया। लेकिन हर एक sentence में ये बात ज़रूर होगा कि हम किसी ना किसी व्यक्ति, किसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पे बात हो रही है मोनिका के बारे में। जब हम मोनिका के बारे में बात करेंगे तो उसके बारे में ज़रूर कुछ बोलेंगे कि मोनिका क्या कर रही है, क्या खा रही है, क्या देख रही है, कहाँ जा रही है, कुछ भी क्वेश्चन पूछेंगे। तो हर एक sentence में किसी चीज़ या व्यक्ति के बारे में बोला जाएगा और उसी व्यक्ति या पर्सन या थिंग के बारे में कुछ बताया जाएगा जिसके बारे में बात हो रही है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी sentence हो, चाहे वो इम्परेटिव, डिक्लेरेटिव, आपका इंटेरोगेटिव, कोई भी टाइप का अगर sentence होगा, हर एक टाइप के sentence में हमेशा सिर्फ दो ही पार्ट होंगे, एक होगा Subject और दूसरा होगा Predicate. जब हम बात कर रहे हैं Subject की, तो वो जो चीज़ या व्यक्ति या पर्सन जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, we are, we are talking about, जिसके बारे में बात कर रहे हैं। जैसे कि एग्जाम्पल में हम मोनिका या फिर लक्ष्य के बारे में बात कर रहे थे, तो वो हमारे थे Subject, और उनके बारे में हम क्या बोल रहे थे, what is being said about them. Monica और लक्ष्य के बारे में क्या बोला जा रहा था कि वो वॉच कर रही है, वो, uh, she is watching movie, right, तो वो मूवी देख रही है, तो वो उसके बारे में बात हो रही थी। और दूसरा लक्ष्य क्या, ही हैज़ गॉन आउट। तो ये जो बातें हम लक्ष्य और मोनिका के बारे में बोल रहे थे, जो कि उस sentence का Subject है, उसको बोला जाएगा Predicate. जो मैंने आपको बताया था ना कि मोनिका इज़ वॉचिंग मूवी, तो मोनिका इस, इस, अ, sentence में क्या है, Subject है। क्लियर? और उसके बारे में जो बोला जा रहा है इज़ वॉचिंग मूवी, ये पार्ट हो जाएगा हमारा Predicate. इतना आपको समझ आया? दूसरे एग्जाम्पल में हमने बोला था कि लक्ष्य हैज़ गॉन आउट, लक्ष्य बाहर गया हुआ है, तो बात किसके बारे में हो रही है, लक्ष्य के बारे में हो रही है, इसका मतलब लक्ष्य यहाँ पे Subject है।
वो बाहर गया हुआ है। लक्ष्य के बारे में क्या बात हो रही है कि वो बाहर गया है, तो जो बाहर जाने वाला उसके बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला पार्ट है वो है Predicate. तो जब हमको पता चल गया है कि एक sentence में हमेशा दो ही पार्ट होंगे, एक Subject, एक Subject होगा और एक Predicate, तो वो Subject या Predicate कितने वर्ड्स का हो सकता है। Subject एक वर्ड का, सिंगल वर्ड का हो सकता है, Subject मल्टीपल वर्ड्स का भी हो सकता है। सिमिलरली Predicate भी सिंगल वर्ड का हो सकता है और Predicate मल्टीपल वर्ड्स का भी हो सकता है। तो ये जो कॉम्बिनेशन होगा कि Subject सिंगल वर्ड का, Predicate सिंगल वर्ड का हो सकता है, Subject सिंगल वर्ड का तो Predicate मल्टीपल वर्ड्स का हो सकता है, Subject मल्टीपल वर्ड का है तो सब Predicate सिंगल वर्ड का हो सकता है, और दोनों के दोनों भी मल्टीपल वर्ड्स के हो सकते हैं। तो इसमें से कोई भी कॉम्बिनेशन इसका मतलब पॉसिबल है। क्लियर है? तो जब हम बोल रहे हैं कि Subject और Predicate हमारा सिंगल वर्ड का होगा, तो उस वक्त क्या होगा, Subject सिंगल वर्ड का होगा तो वो एक noun या प्रोनाउन या फिर आईएनजी फॉर्म ऑफ verb से डिनोट किया जाएगा। ज़्यादातर कॉमनली हम एक noun या प्रोनाउन को ही यूज़ करते हैं, काफ़ी रेयर केस में हम आईएनजी फॉर्म ऑफ verb को एक एक Subject के रूप में, एक Subject एज अ Subject हम लेते हैं, बट कभी-कभी हम ये लेते हैं, ज़्यादातर बुक्स में या टीचर्स आपको ये चीज़ नहीं बताएँगे। तो दिस इज़ एडिशनल पॉइंट कि जो आपको ध्यान में रखना है कि कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि एक आईएनजी फॉर्म ऑफ verb भी Subject बन सकता है, but it is little rare thing जो जनरली आपको देखने को नहीं मिलेगी। जब हम बात करें Predicate की, कि जब वो सिंगल वर्ड का होगा तो यूजुअली वो एक verb होगा। देखो, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि वो एक हेल्पिंग verb भी हो सकता है, तो ये जो एक हेल्पिंग verb होगा वो Predicate का जो, अ, सिंगल वर्ड है वो जनरली नहीं होगा, वो हमेशा एक मेन verb होगा। ठीक है, तो मेन verb जो है वो ही हमारा क्या होगा, यूजुअली Predicate. जब सिंगल वर्ड का Predicate बनेगा तो जो मेन एक्शन वर्ड है वो ही एक सिंगल वर्ड वाला Predicate के रूप में देखा जाएगा या बनेगा। फॉर एग्जाम्पल, यू गो, तुम जाओ, सनशाइन्स, सनशाइन करता है, डॉग बार्क्स, डॉग कुत्ता भौंकता है। अभी आप तीनों सेंटेंसेस में ध्यान से देखो, यू के बारे में बात हो रही है जो कि एक प्रोनाउन है। क्या है जो मैंने आपको अभी कंडीशन बताई, ये एक प्रोनाउन है, राइट, ये एक प्रोनाउन है। और दूसरे में sentence, sentence में सन के बारे में बात हो रही है जो एक noun है, डॉग के बारे में बात हो रही है जो एक noun है अगेन, तो जो मैंने आपको सिचुएशन कंडीशन बताई थी कि जब हमारा जो Subject है जिसके बारे में बात हो रही है, यू, सन या डॉग, अगर वो सिंगल वर्ड का है तो वो एक noun, प्रोनाउन या फिर आईएनजी फॉर्म ऑफ verb हो सकता है। सिमिलरली यू गो, हम तुमको जाने के लिए बोल रहे हैं तो गो जो है वो एक एक्शन verb है, वो हमारा मेन verb है और यही हमारा Predicate का पार्ट प्ले कर रहा है। क्लियर? और ये एक verb है। सिमिलरली शाइन्स, बार्क्स, ये भी हमारे सिंगल वर्ड के प्रेडिकेट्स हैं जो एक verb है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में आ गई होगी कि जब सिंगल वर्ड का Subject और Predicate है वो कौन-कौन से पार्ट ऑफ स्पीच के, कौन-कौन से पार्ट ऑफ स्पीच हो सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि जब हमारा Subject और Predicate मल्टीपल वर्ड्स का हो, अगर वो मल्टीपल वर्ड्स का होगा तो क्या होगा। Subject मल्टीपल वर्ड्स का होगा तो जो बहुत सारे वर्ड्स से बना के जो Subject बनेगा उसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है जिसके बिना हमारा जो Subject है वो अधूरा होगा, हमको समझ नहीं आएगा, तो जो इम्पोर्टेंट वर्ड होगा उसको बोला जाएगा Subject वर्ड या सिंपली Subject, सिंपल Subject हम उसको बोल सकते हैं। ये हो जाएगा अगर हमारा Subject मल्टीपल वर्ड का है। जब हमारा Predicate मल्टीपल वर्ड का होगा तो जो हमारा Predicate है वो एक verb होगा। जैसे मैंने आपको पिछली जब सिंगल वर्ड के Predicate के बारे में बताया था कि एक हेल्पिंग verb, क्योंकि जब हमारा सिंगल वर्ड का Predicate है तो हमारा verb जो भी होगा वो मेन verb ही होगा, लेकिन जब मल्टीपल वर्ड्स का Predicate हो सकता है होगा तो उसमें हेल्पिंग verb ज़रूर आएँगे। तो हेल्पिंग verb को आप इग्नोर कर दीजिए, जो आपका मेन एक्शन verb, verb है उसको बोला जाएगा Predicate वर्ड। तो इस Subject वर्ड और Predicate वर्ड के बारे में मैंने एक बहुत अच्छी डिटेल में वीडियो बनाई गई, बनाई है जिसमें आपको और भी सारी चीज़ों के बारे में, अ, जैसे कि एडवर्बियल क्वालिफिकेशन या फिर एट्रीब्यूट्स और काफ़ी और भी इंफॉर्मेशन और एग्जांपल्स आपको दिए हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूँगी, आप ज़रूर उसको देखना। टाइम स्टैम्प है कि आपको उस वीडियो को 4:15 से स्टार्ट करना है अगर आप डायरेक्टली Subject वर्ड और Predicate वर्ड के बारे में जानना चाहते हैं। अदरवाइज आप उसको स्टार्टिंग से भी देखेंगे तो that going to, that also going to be very helpful का। ठीक है, तो अभी जो मैं आपको एग्जाम्पल दूँगी तो मैं आपको वो भी डिटेल में बताते जाती हूँ। शी इज़ डांसिंग, वो डांस कर रही है, किसके बारे में बात हो रही है। देखो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टिप भी बता देती हूँ कि कैसे आप अगर कभी कंफ्यूज हो जाते हैं तो कैसे आप एक sentence में पहचाने कि Subject कौन सा है। तो आपको क्वेश्चन पूछना है, हु या फिर व्हाट. अभी आप दूसरे एग्जाम्पल में भी देखो, Monica likes to play basketball. तो जब हम बात करेंगे हु, तो यहाँ पे आंसर आएगा शी या फिर आंसर आएगा मोनिका। तो ये जो हमारा आंसर आएगा वो होगा हमारा Subject. ठीक है, तो Subject हमारा शी है, वो शी कर, what is she doing, she is dancing. तो रिमेनिंग पार्ट हमारा हो जाएगा Predicate. जब हमारा सिंगल वर्ड का Subject होगा तो वही वर्ड हमारा Subject वर्ड भी होगा। जब हमारा मल्टीपल वर्ड्स का Predicate हो रहा है तो उसमें जो मेन verb है, मेन verb इसमें कौन सा है, डांसिंग, तो डांसिंग हमारा Predicate वर्ड हो जाएगा। सेकेंड sentence में भी मोनिका हमारा सिंगल वर्ड है जो कि Subject है, वही हमारा Subject वर्ड, वर्ड होगा। लाइक्स टू प्ले बास्केटबॉल, उसको बास्केटबॉल खेलना पसंद है, उसमें जो मेन verb है प्ले, प्ले हमारा होगा यहाँ पे Predicate वर्ड। तो यहाँ पे जो उसके बारे में बात हो रही है Subject के बारे में, वो पार्ट हमारा है Predicate. क्लियर है? तो ये पार्ट हमारा है predicate. Most animals walk, walks on four feet. यहाँ पे देखो जब हम बात करें हु, तो यहाँ पे मोस्ट एनिमल्स का आंसर आएगा। यहाँ पे सिर्फ एनिमल्स नहीं, मोस्ट एनिमल, क्योंकि हम ज़्यादातर एनिमल्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो हमारा ये वाला जो पार्ट है ये हो जाएगा subject. Walks on four feet, most animals के बारे में बात हो रही है कि वो ज़्यादातर चार पैरों पे चलते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा Predicate. Subject में मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड क्या लग रहा है आपको? मोस्ट इंपॉर्टेंट है या फिर एनिमल्स? दोनों में से किस वर्ड के बिना हम हमारा सब जो sentence है उसको नहीं समझ सकते हैं? यस, इट इज़ एनिमल्स. तो जो एनिमल के बिना हम नहीं समझ सकते कि हमारा sentence क्या बोलना चाह रहा है, तो जो एनिमल है वो हमारा हो जाएगा Subject वर्ड एनिमल्स। सिमिलरली यहाँ पे वॉक्स जो है, जो हमारा मेन verb है, वो हो जाएगा हमारा predicate verb. The old man ran very fast, जो बूढ़ा व्यक्ति था वो बहुत तेज भागा। तो यहाँ पे जो ओल्ड मैन, हु, जब हम बात करेंगे हु, तो द ओल्ड मैन हमारा आंसर आता है, और उसने क्या किया कि वो बहुत तेज भागा। तो जिसके बारे में बात हो रही है वो Subject है, और जो उसके बारे में बात हो रही है वो Predicate है। मेन वर्ड हमारा Subject में कौन सा है? ओल्ड मैन। ओल्ड मैन हमारा यहाँ पे Subject वर्ड हो जाएगा और रैन यहाँ पे हमारा हो जाएगा Predicate वर्ड। और इसके बारे में Subject वर्ड और Predicate वर्ड के बारे में डिटेल में जो वीडियो है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वो देख सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट पे देखेंगे, नेक्स्ट, अ, पे बढ़ेंगे। इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ज़्यादातर ऐसा होता है कि Subject वर्ड पहले आता है और बाद में आता है predicate. This is normal scenario, generally आपको यही देखने को मिलेगा। कभी-कभी ऐसा हो सकता है, कम होगा, रेयर केस में होगा, बट Predicate आएगा पहले और बाद में आएगा Subject, ऐसा कभी-कभी हो सकता है। जैसे मैंने आपको कंडीशन बताई थी कि आईएनजी फॉर्म में हमारा आईएनजी फॉर्म में हमारा एक verb एक Subject के रूप में, अ, हो सकता है एक sentence में। ये, अ, भी काफ़ी रेयर सिचुएशन है, बट ऐसा हो सकता है। उसी तरीके से पहले Predicate आए, ऐसा भी होता है, बट कम होता है। दूसरा ये है कि जब इम्परेटिव sentence जो होते हैं उसमें हमारा जो Subject होता है जनरली जिसमें यू ही होगा, यू जो, अ, हमारा प्रोनाउन है उसको हम जनरली ओमिट कर देते हैं। ओमिट करना मतलब हम उसको लिखते नहीं है sentence में एक्सप्लिसिटली, हम उसको अवॉइड करते हैं लिखना, क्योंकि वो अंडरस्टूड होता है या फिर वो मान लिया जाता है, इसलिए Subject को ओमिट कर दिया जाता है किसमें, इम्परेटिव sentence में। जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपको टाइप्स ऑफ sentence के बारे में अच्छे से जानकारी हो, कौन-कौन से टाइप ऑफ सेंटेंसेस होते हैं, उनका एक्चुअली में उनका क्या फीचर्स क्या होता है, उनकी क्या क्वालिटीज़ होती है। तो जैसे कि मैंने बोला डायरेक्टली कि इम्परेटिव sentence, अगर आपको नहीं पता होगा कि इम्परेटिव sentence क्या होता है तो आपको कैसे समझ आएगा कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ, और ये हर जगह आपको मिलेगा। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ लिंक, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आप वो वीडियो देखिए और उसके बाद में आपको पता चल जाएगा, अ, आपको हमेशा के लिए पता रहेगा कि कौन-कौन से टाइप ऑफ सेंटेंसेस होते हैं। Example, here comes the jury. जब हम बात कर रहे हैं here comes तो मतलब हम को, कोई एक्शन के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो देखो आ गए। Here comes the jury. Jury जो ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं जो जजमेंट करने में हेल्प करती है कोई भी केस के, अ, उसको केस को सॉल्व करने में, उसको जजमेंट देने में हेल्प करती है वो ग्रुप ऑफ पीपल, उसको जूरी बोला जाता है। तो पहले हम बात कर रहे हैं कि जूरी ने क्या एक्शन लिया कि वो आई। जो एक्शन है, जो उसके बारे में बात हो रही है वो Predicate है, और कौन जिसके बारे में बात हो रही है वो Subject है। तो यहाँ पे पहले Predicate आया और बाद में Subject आया, ये सिचुएशन पॉसिबल है बट काफ़ी रेयर है। कम here, यहाँ आओ। जब हम बोल रहे हैं यहाँ आओ तो यहाँ पे जो you word है उसको ओमिट कर दिया गया क्योंकि एक इम्परेटिव sentence है। इम्परेटिव sentence में हम कमांड, रिक्वेस्ट कुछ भी दे सकते हैं। यू जो है उसको एक्सप्लिसिटली नहीं लिखा जाता, उसको अवॉइड कर दिया जाता है और डायरेक्टली लिखा जाएगा या बोला जाएगा come here. Get out, exclamation mark. Exclamation mark आप कब लगाते हो? जब आप कोई भी स्ट्रॉन्ग इमोशंस बयान करना चाहते हो, आप बताना चाहते हो कि मैं गुस्सा हूँ, मैं सैड हूँ, मैं हैप्पी हूँ, मैं एक्साइटेड हूँ, कुछ भी आप बताना चाहोगे स्ट्रॉन्ग इमोशन, तो आप एक्सक्लेमेशन मार्क लगाइए, ज़रूर लगाइए। आपके जो sentence है उसके इमोशंस डायरेक्टली रीडर के पास में फटाक से पहुँच जाते हैं।
गेट आउट मतलब आप गुस्से में बोल रहे हो, जाओ यहाँ से। तो यू जो अगेन यहाँ पे मैंने आपको बोला था जनरली यहाँ पे यू होगा जिसको ओमिट हम करेंगे जो Subject होगा, तो यू को अगेन ओमिट कर दिया गेट आउट डायरेक्टली बोल के, and it is also imperative sentence. आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलो। अगर आपको कोई भी टॉपिक, ग्रामर टॉपिक में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, आपको कुछ इशू आ रहा है समझने में, तो आप कमेंट सेक्शन में request video and write your topic, आप किस टॉपिक पे चाहते हैं कि मैं एक वीडियो बनाऊं। अगर सफिशिएंट लोग उसको लाइक कर रहे हैं या सिमिलर टॉपिक को रिकमेंड कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो डेफिनेटली मैं एक वीडियो बनाऊंगी आपके लिए। Also I will give you shout out. I'll meet you in my next video. Till then, take care of yourself and bye-bye.